हल्द्वानी के बनभूलपुरा मामले को लेकर एक बार फिर से कांग्रेस ने प्रदेश सरकार पर हमला बोला। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने लोगों को बड़ी राहत दी। उन्होंने कहा कि जो लोग इतने लंबे समय से रह रहे हैं, उनको अपने एविडेंस देने का पूरा मौका मिलना चाहिए। लोगों के पास इतने सारे सबूत हैं। प्रदेश सरकार ने हाई कोर्ट में जनता का पक्ष सही तरीके से नहीं रखा। आपको बता दें कि बनभूलपुरा में रेलवे की ज़मीन पर 20 दिसंबर को हाईकोर्ट का निर्णय आने के बाद यहाँ विरोध प्रदर्शन का सिलसिला शुरू हो गया था। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद लोगों को बड़ी राहत मिली है।
क्योंकि जो नैरेटिव लाया गया वो दो किस्म से लाया गया, एक की अवैध और दूसरा लाया गया मुस्लिम। मैं इन दोनों चीज़ के विरोध में बात कर रहा हूँ। 1940 के पट्टे हैं वहाँ लोगों के पास, जिसका संज्ञान नहीं लिया गया। नगर पालिकाओं को टैक्स दे रहे हैं वहाँ के लोग, जिसका संज्ञान नहीं लिया गया। 1100 के आसपास मुकदमे निचली अदालतों में चल रहे हैं, जिसमें अपीलिंग, अपीलें चल रही हैं, 1100 के आसपास उनका संज्ञान नहीं लिया गया। दो इंटर कॉलेजेस वहाँ हैं, गुरुद्वारा वहाँ है, दो मंदिर वहाँ है, मठ वहाँ है, ओवरहेड टैंक्स वहाँ है, सरकारी सड़कें वहाँ हैं, बैंक वहाँ है। अवैध कैसे? सरकार ने अपनी नीयत दिखा दी। मलिन बस्ती अधिनियम 2016 में लाया गया था कांग्रेस के द्वारा। 2018 में उसने कानूनी जामा पहना। 2021 तक की डेडलाइन थी, तब तक करना था। इसी सरकार ने उस समय उसको तीन साल का कार्यकाल बढ़ाया 24 तक। 24 से आने से पहले कैसे उजाड़ने की बात आ गई? रेलवे विभाग 29 एकड़ की मांग करता है। रेलवे विभाग अगर संशोधित वाले को मांग चौंतीस एकड़ की मांग करता है, अठहत्तर एकड़ को उनके देने की बात आ गई। क्यों मौका नहीं दिया गया लोगों के अपीलों का? क्यों उनने जिसने खरीदी उसको मौका क्यों नहीं दिया कि मैंने ये खरीदी है? क्यों उसको मौका नहीं दिया गया जिसके पास पट्टे हैं? क्यों उसको मौका नहीं दिया जिसकी फ्री होल्ड लैंड्स हैं? ये सारे विषय थे जिसको मेरे को लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ने ध्यान दिया और फैसला दिया। मलिन बस्ती अधिनियम में सरकार की नीयत पर दो हिसाब से, जिस दिन हाई कोर्ट का डिसीजन आया उसी दिन सरकार ने आनन फानन में कैबिनेट बैठक बुला के निर्णय दिया कि रेलवे के अतिक्रमण वाले मामले में सरकार इंटरवीन नहीं करेगी, बीच में नहीं पड़ेगी। ऐसी आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि आप ध्रुवीकरण चाहते थे वोटों का एक नैरेटिव पैदा करके। सरकार ने 600 मलिन बस्तियों की सर्वे की, केवल ये चार मलिन बस्तियां क्यों छोड़ दी, ये भी हमारा प्रश्न है। तो ये जो चल रहा है इस प्रदेश में या इस देश में जो नैरेटिव तैयार किया जा रहा है जातियों के खिलाफ, आप नागरिक की दृष्टि से क्यों नहीं देखते? चाहे वो कोई क्रिश्चियन है, चाहे कोई हिंदू है, चाहे कोई मुसलमान है, चाहे कोई सिख है, पारसी है, जैनी है, बौद्ध है, आप उनको भारत के नागरिक के रूप में क्यों नहीं देखना चाहते? इसीलिए हमारे नेता राहुल गांधी भारत जोड़ो की यात्रा में निकले हैं, जो भेद पैदा सरकारें कर रही हैं, जो इनके संगठन लोगों के मनों में जहर डाल रहे हैं जाति और धर्म के नाम पर, उसके विरोध में कांग्रेस खड़ी है और हम अपनी लड़ाई को जीते हैं और ये साबित करने में कामयाब हुए कि वहाँ मंदिर भी है, वहाँ मस्जिद भी है, वहाँ गुरुद्वारा भी है, वहाँ हिंदुओं के मठ भी हैं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जो टिप्पणियाँ हैं उस आप आदेश को देखिए, उसमें कहा गया है कि लोगों को मौका मिलना चाहिए बताने का कि ये ज़मीन मैंने खरीदी, मेरे पास पट्टा है, नहीं है, मैं अवैध हूँ या हूँ। इसमें एक चीज़ और आपके संज्ञान में लाना चाहता हूँ, रेलवे एक बार एफिडेविट दे चुकी है पहले पूर्व में कोर्ट में कि हमारा कब्जा हमारे को मिल चुका है। तो जब वो कब्जे का एफिडेविट दिया गया था उस समय जो मकान बना था वो इन 15-16 सालों में तो 80 साल का नहीं हुआ, वहाँ 80-80 साल की बिल्डिंग्स हैं। अगर वो 80 साल की बिल्डिंग और एफिडेविट देने के बाद भी वहाँ खड़ी हैं तो इसका मतलब वो एग्जेम्प्ट थी, वो ठीक थी, वो ठीक थी तभी तो अभी भी खड़ी है अस्सी साल से, क्योंकि रेलवे ने तो जो अपना एफिडेविट दिया वो अभी उसको तो 16-17 साल भी नहीं हुए। तो ये सारे ऐसे पहलू हैं जिसको पहली नज़र में पड़ते ही माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने मर्सी दिखाते हुए एक फैसला दिया। साथ में उन्होंने कहा है अगली बार जब रेलवे आए या सरकार आए तो एक प्रोजेक्ट लेके आए कि इनको कहाँ बसासत होगी, कहाँ इनको बसाया जाएगा, क्योंकि सरकार को अपनी आवाम को, अपनी जनता की सुरक्षा करने की जिम्मेदारी भी सरकार की है। और उसमें मेरे को लगता है कि भारतीय जनता पार्टी वोटों की वजह से, वोटों के ध्रुवीकरण के लालच में अपने सरकार के धर्म से पीछे हटी है।
आपकी लड़ाई।